Hello students, this is Rajendra Singh from Maharaja Agrasen School Hisar. Today we are going to study lesson 1 for 10th class. This, this lesson is from the book Footprints Without Feet. Footprints Without Feet का पहला लेसन है ट्रिम्फ ऑफ सर्जरी। इसमें जो मिसिज पैम्फ्रे है वो एक रिच लेडी है और वो अपने डॉग को बहुत ज़्यादा खिलाती है जिससे वो काफ़ी मोटा हो गया है। तो उसकी समस्या यहाँ बताई गई है कि उस डॉग की समस्या कैसे दूर की जाती है मिस्टर हैरियट के द्वारा, जो कि एक वेट है यानी जानवरों का जो डॉक्टर है, उसके द्वारा ये समस्या कैसे दूर की जाती है इस लेसन में बताया गया है। I was really worried about Tricki this time. इसमें ये बातें मिस्टर हैरियट बोल रहा है जो वेट सर्जन है कि इस बार मैं ट्रिकी के बारे में बहुत चिंतित था। I had pulled up my car when I saw him him in the him in the street with mistress and I was shocked at his appearance. Mister Herriot ने मिस्टर हैरियट इस बार इस बार काफ़ी चिंतित था क्योंकि जब उसने अपनी कार रोकी और गली में उसने जो ट्रिकी नाम का जो डॉग था उसको अपनी मालकिन के साथ देखा और वो उसके जो जैस जैसा वो दिख रहा था उसको देखकर उसे काफ़ी जैसे धक्का सा लगा। He had become hugely fat like a bloated sausage with a leg at his corner. और वो जो डॉगी है वो इतना मोटा हो गया था कि वो एक जैसे फूले हुए मांस की तरह लग रहा था जिसके चार कॉर्नर पे चार टांगे लगी थी। His eyes bloodshot and rheumy, उसकी आंखें लाल थी और रूमी यानी उसकी आंखों में जो तरल चिपचिपा पदार्थ लगा हुआ था वो लगा हुआ था। Stared straight ahead and his tongue lolled from his eyes. और वो सीधा सामने देख रहे देख रहा था और उसकी जो जीभ है वो उसको जबड़े उसके जबड़ों से बाहर निकली हुई थी। Mrs Pumphrey hastened to explain. He was so listless Mister Herriot, he seemed to have no energy. और मिसिस पैम्फ्रे ने जल्दी से कहा कि वह बहुत ही बेजान लगता है मिस्टर हैरियट, और अलग ऐसा लगता है कि उसके अंदर कोई एनर्जी नहीं है। I thought he must be suffering from malnutrition और वो कहने लगी कि मेरे को तो ऐसा लगता है कि ये कुपोषण से पीड़ित है। So I have been giving him some little extras between meals to build him up इसलिए मैं भोजन के जो उसको देती हूँ, उनके बीच बीच में कुछ और एक्स्ट्रा देती हूँ ताकि वह अच्छा हो जाए। जैसे कि some malt and cod liver oil a bowl of Horlicks at night to make him sleep nothing much nothing much really और उसको वो क्या क्या चीज़ें देती है? सम माल्ट कुछ जो और कोल्ड लीवर ऑयल और हॉर्लिक्स की एक कटोरा भी उसको वो देती है रात को ताकि वह सो सके। न कुछ और कुछ ज़्यादा नहीं। And did you cut down on the sweet things Mister Herriot पूछता है कि मैंने तुम्हें कहा था कि उसे मीठी चीज़ें खाने के लिए कम कर दो, क्या तुमने किया क्या? इस पे हम आगे पे नेक्स्ट पेज पे देखते हैं कि जो मिस्टर हैरियट है वो इसके बारे में क्या बता रही है। Oh I did for a bit but he seemed to be weak I had to relent इस पे मिसिस पैम्फ्रे कहती है कि मैंने कुछ कम की थी उसके लिए मीठी चीज़ें, लेकिन मेरे को वो काफ़ी कमज़ोर लगा तो मुझे कुछ ढील देनी पड़ी। He does love cream cakes and chocolate so वो क्रीम केक्स और चॉकलेट बहुत पसंद करता है। So I can not bear to refuse him और वो ये चीज़ें देने से मैं उसको मना नहीं कर सकती। I look down again at little dog मैंने दोबारा उस छोटे डॉग की तरफ़ देखा। That was the trouble ये एक समस्या थी। Tricki's only fault was greed और ट्रिकी की एकमात्र जो समस्या थी वो उसकी लालच थी। He had never been known to refuse food क्योंकि वो भोजन से इनकार नहीं कर सकता था। He would tackle a meal at any hour of the day or night और वो किसी भी समय भोजन खा लेता था डे या नाइट में। And I wondered about all the things Mrs Pumphrey had not mentioned और मैंने इसके बारे में सोचा जो सभी बातें मिसिस पैम्फ्रे ने ध्यान नहीं दी थी। Are you giving him plenty of exercise क्या तुम्हें उसे, तुम इसे काफ़ी एक्सरसाइज करवाती हो? Well he has his little walks with me as you can see but Hodgkin the gardener has been down with lumbago so there has been no ring no ring throw lately. फिर इस पे मिसिज पैम्फ्रे कहने लगी कि ठीक है कि वो थोड़ी एक्सरसाइज मेरे साथ कर लेता है जैसे कि तुम देख रहे हो, लेकिन जो होडकिन उनका जो गार्डनर है वो जैसे कमर दर्द से परेशान है, इसलिए so there has been no ring throwing lately, इसलिए उसको अभी कोई फ़ोन नहीं किया गया है। I tried to sound severe. Now I really mean this, if you do not cut his food down and give him more exercise, he is growing, he is going to be really ill. You must harden your heart, keep him on a very strict diet. और अब मिस्टर हैरियट क्या कहता है कि I try to sound severe, कि मैं, मैंने सख्ती से उसे समझाने की कोशिश की। Now I really mean this, अब समझ लो वास्तव में क्या है, यदि if you do not cut his food, यदि तुम, तुम अब उसका भोजन कम नहीं करोगी और उसे काफ़ी एक्सरसाइज नहीं दोगी तो वो बीमार हो जाएगा। अब तुम्हें अपना दिल है वो थोड़ा सख्त करना चाहिए, तुम्हें सख्त करना ही होगा। और keep him on a very strict diet, और उसे बहुत ही यानी कम डाइट पे तुम्हें अब रखना है। Mrs Pumphrey wrung his hands, oh I will Mister Herriot. ये सुनते ही मिसिस पैम्फ्रे अपने हाथ जैसे मलने लगती है और कहती है ठीक है mister Herriot, I am sure you are right, but it is so difficult, so very difficult. मैं समझती हूँ कि तुम ठीक हो, लेकिन ये बहुत आसान है, बहुत मुश्किल है, ये बहुत मुश्किल है ऐसा करना। She set off head down along the road, वो चली गई सिर झुकाते हुए रोड पे आगे बढ़ी। As if determined to put the new regime into practice immediately, और ऐसा लगता था कि जैसे उसने जो नई सलाह है वो मेरी तुरंत मान ली हो। I watched their progress with growing concern, और मैंने जैसे जैसे वो आगे बढ़ रहे थे उनको देखकर चिंता हुई। Tricki was tottering along in his little tweed coat, he had a whole wardrobe of these coats. Tricky है वो लड़खड़ाते हुए जो उसका छोटा उसे कोट पहनाया गया था उसकी बॉडी पे, उससे वो आगे बढ़ रहा था और ऐसे कोटों की अलमारी थी मिसिस पेम्फ्रे के पास उस डॉगी के लिए। For the cold cold weather and a rain coat for the wet days. ठंडे मौसम के लिए और बरसात के मौसम के लिए अलग उसके लिए कोट थे। He struggled on drooping in his harness और वो जो उसे वस्त्र पहनाए हुए थे, उनसे जैसे दबा हुआ वो आगे बढ़ रहा था। I thought it would not be long before I heard from Mrs Pumphrey और मिस्टर एरियट ने सोचा कि अब ज़्यादा समय नहीं लगेगा कि मिसिस पेम्फ्रे कॉल करेगी कि मेरा डॉगी बीमार हो गया है। The expected call came within a few days और जैसी मैं, जैसा मैं आशा कर रहा था, मिस्टर एरियट को आशा थी, वैसा ही हुआ। कुछ दिनों बाद कॉल आती है। Mrs Pumphrey was distraught Mrs Pumphrey काफ़ी निराश थी। Tricki would eat nothing refused even his favourite dishes and beside he had bouts of vomiting. Tricky है, वो अब खाने से मना कर रहा था, कुछ नहीं खा रहा था। ये वो जो उसकी फेवरेट डिश है वो उनसे भी मना कर रहा था और उसे उल्टियाँ भी आ रही थी। He spent all his time laying on rug panting और वो अब कालीन पे पड़े हुए अपना हाँफते हुए टाइम बिता रहा था। Did not want it to go for walks, didn't want to do anything. अब वो सैर के लिए भी नहीं जाता था और कुछ भी नहीं करता था। I had made my plan in advance. मैंने अपनी योजना एडवांस में बनाई। The only way was to get Tricki out of the house for a period. Tricky की समस्या केवल अभी तभी हल हो सकती थी यदि कुछ समय के लिए उसे घर से बाहर रखा जाए। I suggested that he be hospitalised about a fortnight to be kept under observation. मैंने मिसिस पेम्फ्रे को सलाह दी कि उसे हॉस्पिटल में दाखिल करना पड़ेगा एक पखवाड़े के लिए और वो मेरी ऑब्जर्वेशन में रहेगा। तो ये लेसन यहाँ तक रीड करना है। थैंक्स.